गुड मॉर्निंग मेरे शेर और शेरनियों, मैं अरविंद चौहान आपका स्वागत करता हूं हमारे ऑफिशियल चैनल paper hacker में। हम यहां पर क्या बेसिकली पढ़ रहे हैं, class10 का मैथ्स पढ़ रहे हैं, एनसीईआरटी हमारा मेन फोकस है। और मैं आपको बता दूं कल हमारी ये क्लास हो चुकी है जिसमें आप जाकर उसका बेसिक समझ सकते हैं। आज हम बेसिकली क्या करने वाले हैं, एक्सरसाइज 8.1 एनसीईआरटी की हम खत्म करेंगे, उसके कुछ क्वेश्चंस करेंगे जिससे आपकी प्रैक्टिस बढ़ेगी और आप समझेंगे कि बेसिक करने के साथ साथ हमें प्रैक्टिस की भी बहुत ज़रूरत होती है। जैसा आप हेडिंग देख पा रहे हैं मेरी कि class10 trigonometric ratios exercise 8.1। आप अपना कॉपी पेन लेकर शुरू हो जाइए, क्योंकि सिर्फ देखने से समझ में आता होता तो हर कोई बहुत काबिल होता है बेटा, ठीक है। इसलिए कॉपी पेन अपना लेके रखें। और ये आपके सामने पहला क्वेश्चन आ गया आपकी स्क्रीन पर, देख लीजिए आप। अगर आपसे हो पाएगा बहुत अच्छी बात है उसके लिए, और अगर नहीं हो पाएगा तो मैं आपको यहाँ पर ये क्वेश्चन कराने वाला हूँ। ओके, जैसा कि इस क्वेश्चन में दिया हुआ है, एक ट्रायंगल लेना है हमें एबीसी, बिल्कुल हड़बड़ी नहीं मचानी है, बहुत आसानी से समझना है। एक ट्रायंगल हमें दिया हुआ है एबीसी, चलिए ट्रायंगल बना लेते हैं हम लोग एक। ओके, हम एक ट्रायंगल ले लेते हैं यहाँ पर, जिससे हमें आसानी से समझ में आए। अब आ जाइए, ये 90 डिग्री है, राइट एंगल्ड एट बी। बेटा आपको एक एक चीज पढ़नी होगी, ठीक है। डिटेल जो भी दी हुई है वो सारी क्वेश्चन में ही दी हुई है, हर क्वेश्चन में अलग अलग डिटेल दी होगी, तो उसके हिसाब से क्वेश्चन करना है, रटना नहीं है कि हर क्वेश्चन वैसे ही होगा, ठीक है। इसमें राइट एंगल है एट बी है तो बी यहां पर होगा, और ए और बी आप किधर भी ले सकते हैं, ए और सी। चलिए, आपको दिया हुआ है ए बी 24, ए बी कितना है बेटा 24 सेंटीमीटर, ओके बहुत आसान है। और बी सी कितना दिया हुआ है बेटा 7 सेंटीमीटर, ओके। हमारा काम यहां पर खत्म, इतना ही डिटेल दी हुई थी और हमने वो बना दी। अब हमें देखना है कि हमें निकालना है साइन ए, कॉस ए और साइन सी और कॉस सी। अब साइन ए और कॉस ए, इसमें अच्छा आपको हल्का सा रिवीजन करेंगे कल का। मैंने आपको बताया था साइन होता क्या है। साइन होता है सर परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज का रेशियो, ये बात हो गई। और क्या यूज हो रहा है बेटा, कॉस यूज हो रहा है। कॉस किसका रेशियो होता है बेटा, बेस और हाइपोटेन्यूज का। आप यहां पर देख पा रहे होंगे बेटा यहां पर क्या चीज आ रही है, हाइपोटेन्यूज। क्या हमें हाइपोटेन्यूज गिवन है? नहीं गिवन है। तो सबसे पहले तो सर हमें हाइपोटेन्यूज निकालनी होगी, वरना उसके बिना क्वेश्चन आगे बढ़ेगा ही नहीं। तो चलिए हम कोशिश करते हैं कि हाइपोटेन्यूज हमारी निकल सके। चलिए आ जाइए फिर।
तो हाइपोटेन्यूज से निकलेगी कैसे बेटा? मैंने कल आपको बताया था कि कदम कदम पर किसका इस्तेमाल होगा, कदम कदम पर पाइथागोरस थ्योरम का इस्तेमाल होगा ट्रिग्नोमेट्री के अंदर। तो यहां पर भी हम पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे बाई पीटी। मैंने आपको कल बताया था, शॉर्ट फॉर्म में लिखूंगा मैं इसको, पूरा लिखूंगा नहीं। पाइथागोरस थ्योरम अगर आप देखें तो ये होगी हाइपोटेन्यूज। फिर से रिवाइज, फिर से रिवाइज करवा रहा हूं। 90 के सामने कौन सी साइड? हाइपोटेन्यूज। ओके, ये थीटा है यहां पर। चलिए 90 के सामने hypotenuse AC square is equal to बेटा क्या होता है बोलो, परपेंडिकुलर स्क्वायर और बेस स्क्वायर का सम। तो परपेंडिकुलर कितना होगा बेटा, थीटा के सामने होता है परपेंडिकुलर, ये हमारा हो गया बीसी स्क्वायर और बेस कितना है ए बी स्क्वायर। अभी इनकी वैल्यूज पुट करेंगे आराम से। चलिए ए सी स्क्वायर बेटा कितना होगा, अब यहां पर आप इसकी वैल्यूज पुट करिए, 24 स्क्वायर और 7 का स्क्वायर। ठीक है, ये बात यहां तक खत्म हो गई। अब 24 का स्क्वायर आसान है याद करना, 30 तक बेटा स्क्वायर याद कर लो वरना बहुत टाइम जाएगा। 576 और 7 का स्क्वायर बेटा 49। ओके, इनका सम कर लेंगे तो बेटा कितना आएगा 625। बेटा ये किसकी वैल्यू आई है, ये बेटा वैल्यू आई है ए सी स्क्वायर की, और हमें निकालना क्या है, हमें ए सी निकालना है, हमें ए सी निकालना है। ए सी निकालने के लिए इसका अंडर रूट करना पड़ेगा, देख लीजिए, और इसका अंडर रूट होता है 25। देखिए वहां पर लगा स्क्वायर, यहां लगा स्क्वायर रूट, तो आपको 30 तक मस्ट है याद करना। ये हो जाएगा आपका 25 सेंटीमीटर। ओके, तो यहां से हमने क्या किया, हमारी एक साइड जो हमें दिक्कत कर रही थी, हाइपोटेन्यूज हमें जरूरत थी, वो हमने निकाल ली, और ये हो गई हमारी कितनी बेटा 25 सेंटीमीटर। बेटा ट्रायंगल में तीन साइड्स होती हैं, तीन साइड्स की तीनों साइड हमारे पास आ चुकी हैं। अब वो साइन पूछे, कॉस पूछे, सेक पूछे, कॉट पूछे, कुछ भी पूछे, हम उसका आंसर देने में तैयार हैं। ठीक है, तो अब वो पूछ क्या रहा है बेटा, साइन ए। ठीक है, साइन ए पूछ रहा है वो। तो आगे देखेंगे कि सर साइन ए होगा क्या, इधर आ जाइए जरा बेटा, साइन ए क्या होगा? साइन ए सर होता है परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज का रेशियो। ठीक है, साइन ए होता है परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज का रेशियो। तो परपेंडिकुलर बेटा कितनी होगी, अगर आपने ये ए लिया है तो ए, ए यहां लेने का मतलब है थीटा यहां पर है, साइन ए का मतलब है जो थीटा है वो ए पर है, तो थीटा अगर ए पर है तो इसके सामने होगी परपेंडिकुलर, मतलब ये 7, और नीचे बेस होता है और 90 के सामने हाइपोटेन्यूज। तो हमें क्या चाहिए बेटा, हाइपोटेन्यूज चाहिए। तो बेटा ये कितनी हो जाएगी, 25 सेंटीमीटर। ठीक है, ये हमारा ये हो गया। अब हमें निकालना है इसी पार्ट में कॉस ए। कॉस ए बेटा क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। ठीक है, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो बेटा बेस कितना है हमारा 24, और हाइपोटेन्यूज कितनी है हमारी, वही रहेगी 25 सेंटीमीटर, ठीक है। अब जब रेशियो लगेगा तो यहाँ पर सेंटीमीटर नहीं लगेगा, क्योंकि एक रेशियो है और आपको पता होना चाहिए कि रेशियोज की कोई यूनिट नहीं होती, क्योंकि यहाँ पर सेंटीमीटर होगा, यहाँ पर सेंटीमीटर होगा, एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे। कभी भी किसी रेशियो की अगर आप यूनिट लगा देंगे तो आपके मार्क्स कट सकते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा फर्स्ट पार्ट खत्म होता है साइन ए और कॉस ए का। अब हम देखेंगे इसका second part sine C cos C. यहीं पर हमें एक नई चीज सीखने को मिलेगी। देखिए क्या चीज है वो नई। मैंने आपको बताया कि ट्रायंगल अगर ये लिया गया था, राइट एंगल एट बी था, ये 24 था, ये 25 था और ये 7 था, ठीक है, ये ए था और ये सी था। अब बेटा सेकंड पार्ट में वो कह रहा है साइन सी और कॉस सी, इसका मतलब हमारा थीटा कहां पर है, यहां पर सी पर। अब हमें ए पर नहीं लेना है थीटा, अब हमें सी पर लेना है, इसलिए मैंने दूसरा डायग्राम बनाया है। अब हमारा थीटा वहां की जगह यहां पहुंच गया है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है बेटा। अगर हमारा थीटा यहां पर पहुंच गया है तो इसके सामने वाली चीज परपेंडिकुलर बन जाएगी, हाइपोटेन्यूज फिक्स रहेगी क्योंकि वो 90 के सामने होती है, उसका थीटा से कोई लेना देना नहीं होता है। और ये क्या बन जाएगी बेटा, हमारी बेस बन जाएगी, ये हमारी परपेंडिकुलर बन जाएगी और ये हमारी हाइपोटेन्यूज तो है ही, ठीक है। अब वो कह रहा है हमें निकालना है साइन सी और कॉस सी, तो बेटा आ जाइए साइन सी और कॉस सी निकाल लेते हैं, ठीक है। बहुत आसान है क्वेश्चन आपका ये वाला। पहला पार्ट वो सेकंड पार्ट में कह रहा है साइन सी और कॉस सी, तो भैया साइन सी में हमें थीटा लेना होगा सी पर, तो बेटा रेशियो हमारा फिक्स रहता है, परपेंडिकुलर और हाइपोटेन्यूज का रेशियो, ओके। परपेंडिकुलर बेटा कितना होगा थीटा के सामने, कितना 24, और हाइपोटेन्यूज बेटा कितना होगा 25, ओके। ये बात हो गई। अब वो कह रहा है बेटा कॉस सी, कॉस सी बहुत आसान है, देख लो आप लोग, कर रहे होगे आप लोग मेरे साथ। कॉस सी बेटा कितना होगा, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। बेटा बेस कितना है 7। सर हमें तो लगा था सर नीचे बेस होता है, लेकिन हमने आपको सिखाया कि थीटा जहां पर वेरी करेगा, यहां से वहां जाएगा एंगल्स में, तो हमारे बेस और परपेंडिकुलर चेंज होते रहेंगे, लेकिन हमारा हाइपोटेन्यूज हमेशा 90 के सामने रहेगा बेटा, वो फिक्स है। तो ये कितना होगा बेटा, बेस होगा यहाँ पर 7 और हाइपोटेन्यूज बेटा कितना रहेगा 25, ओके। ये हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ पर खत्म होता है। देख लीजिए आप, मैंने क्या किया, पहले आप डिटेल को पढ़ेंगे क्वेश्चन में। ये तो पहला क्वेश्चन था, तो आप यहाँ से सीख ले सकते हैं कि हमें क्वेश्चन को अप्रोच कैसे करना है। पहले आप क्वेश्चन को थॉरली रीड करेंगे जिसमें आपको सारी डिटेल्स पता चल जाए। एक भी डिटेल स्केप हो जाती है तो क्वेश्चन में प्रॉब्लम आ सकती है। तो पहले हमने पढ़ा ट्रायंगल एक एबीसी है जिसमें वो राइट एंगल एट बी है। अगर आप बी को छोड़ के ए ले लेंगे यहाँ पर तो क्वेश्चन वहीं खत्म हो जाएगा बेटा, इसीलिए डिटेल को पढ़ना बहुत जरूरी है। ए बी कितना है बेटा 24, बी सी कितना है बेटा 7, और ये तीसरी साइड हमें क्यों निकालनी पड़ी, क्योंकि यहाँ पर साइन था और कॉस था, और साइन और कॉस में हाइपोटेन्यूज की जरूरत पड़ती है। तो हमने पाइथागोरस थ्योरम लगाकर हाइपोटेन्यूज निकाल ली। हाइपोटेन्यूज निकलती क्वेश्चन बहुत आसान हो गया। साइन ए निकालना था, उसका पर्टिकुलर हमें रेशियो हमने कल वाली वीडियो में आपको पढ़ाया था, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। हमने देखा परपेंडिकुलर से थीटा के सामने होता है सेवन और हाइपोटेन्यूज नाइन्टी के सामने होता है ट्वेंटी फाइव, तो ये बना सेवन अपॉन ट्वेंटी फाइव। और कॉस ए निकालने के लिए twenty four upon twenty five हो गया। सेकंड चीज हमने कहा, उसने बोला कि अगले पार्ट में इसने थीटा को अलग कर दिया, थीटा यहां पर था अब उसने यहां पहुंचा दिया, साइन सी और कॉस सी, तो साइन सी अब लिया तो ये बना और कॉस सी लिया तो बेस और परपेंडिकुलर चेंज होने की वजह से क्वेश्चन चेंज हो गया। ये मुझे उम्मीद है कि आपको ये पहला क्वेश्चन समझ में आया होगा। अब मैं अगले क्वेश्चन पे बढ़ने जा रहा हूँ, सेकंड क्वेश्चन पे। ये हमारा सेकंड क्वेश्चन आ गया आपके सामने। आपको कोई आपको एक फिगर दिख रही होगी जिसमें tan P minus cot R आपसे पूछ रहा है और आपको इसमें भी दो साइड्स दी हैं। अब वहां पर है टेन पी, टेन पी का रेशियो होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो बेस तो बेटा यहाँ पर गिवन नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको फिर से याद आ रही होगी वो बात, कदम कदम पर पाइथागोरस, कदम कदम पर पाइथागोरस। तो पाइथागोरस हम लगा देंगे इसमें, इन ट्राइंगल, इन ट्राइंगल बोलो भाई, in triangle P Q R, in triangle P Q R, इसमें बेटा क्या होगा, अगर आप देखेंगे P R square is equal to P Q square plus Q R square, ठीक है बेटा। सर ये क्या लिख रहे हो बेटा, hypotenuse square is equals to base square plus perpendicular square, ये लिख रहा हूं मैं, ठीक है। पाइथागोरस थ्योरम आप इतनी बार लगा चुके होंगे ट्रिग्नोमेट्री में कि आपको लास्ट तक आते आते बिल्कुल दिमाग में ये ट्रिपलेट्स होते हैं बेटा, ये थर्टीन ट्वेल्व आपको स्टार्टिंग में निकालना पड़ रहा है, लेकिन आगे चल के आप तुरंत बताएंगे अरे सर ये ट्रिपलेट होता है थर्टीन ट्वेल्व फाइव फाइव, ये भी निकालना पड़ेगा, लेकिन आगे आपको याद रहेगा। लेकिन याद होने का मतलब ये नहीं है कि एग्जाम में आप शो नहीं करेंगे, अभी आप टेंथ स्टैंडर्ड में हैं, आप मान के डायरेक्ट नहीं लिख देंगे सर ये तुम्हें ट्रिपलेट याद था, नहीं, वहां पे आपको सॉल्व करके शो करना पड़ेगा, क्योंकि अभी आपका class10 स्टैंडर्ड है। ये आगे चलकर इलेवन ट्वेल्थ में आप बिना एक्सप्लेन करे ही लिख सकते हैं कि हाँ भाई ये फाइव है, इसके क्योंकि क्वेश्चन और आगे पूछता है, इसमें तो मेन चीज यही पूछी है, तो आप डायरेक्ट लिख दोगे तो मार्क्स तो कट जाएंगे ना बेटा। चलो इतनी बात समझ में आई, आगे बढ़ते हैं इस क्वेश्चन में। चलिए तो इनकी वैल्यूज को पुट कर लेते हैं हम। पी आर, पिछले वाले क्वेश्चन में हाइपोटेन्यूज गिवन नहीं था, लेकिन इस क्वेश्चन में हाइपोटेन्यूज तो गिवन है लेकिन एक साइड नहीं गिवन है, तो कोई बात नहीं, पी आर की वैल्यू पुट कर देंगे। पी आर की वैल्यू बेटा कितनी है, थर्टीन, थर्टीन का स्क्वायर is equal to बेटा पी की, पी क्यू कितना है बेटा बारह, ट्वेल्व, ट्वेल्व का square plus Q R, Q R हमें पता नहीं है, हम उसको ऐसे लिख देंगे एज it is और आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है। थर्टीन का स्क्वायर बेटा बार बार स्क्वायर आ रहा है, आपसे बोल रहा हूं थर्टी तक स्क्वायर याद होने चाहिए। ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर, plus Q R square. Okay, ये बात हो गई। अब क्या करेंगे, ये 144 आप इक्वल टू के इस तरफ लाएंगे तो ये हो जाएगा आपका माइनस का, प्लस की चीज अब इक्वल टू के इस तरफ आती है तो माइनस की हो जाती है। इससे आप फेमिलियर होंगे काफी अब तक, तो टेंथ स्टैंडर्ड तक। 144 is equals to Q R का होल स्क्वायर। ओके, अब आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। चलिए यहीं पर समझाता हूँ मैं, तो कि नेक्स्ट स्लाइड लेंगे तो आप वापस आएंगे इस चीज पर। यहां पर देखिए 169 माइनस 144 कितना होता है बेटा, 25। तो यहां पर हो जाएगा Q R square is equals to 25। ठीक है, तो यहाँ पर बेटा क्यू आर कितना होगा बताओ, पिछले क्वेश्चन में प्रैक्टिस की थी, 25 का अंडर रूट, और ये होता है बेटा 5 सेंटीमीटर। ठीक है, तो बेसिकली इस स्लाइड में हमने ये सीख लिया कि हमारी तीसरी साइड क्या होगी। अभी क्वेश्चन पर नहीं आया बेटा, क्वेश्चन पर आने के लिए ये आप रट लीजिए या समझ लीजिए कि तीन ट्रा-, तीनों साइड तो पता होनी ही चाहिए जब तक आप ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो निकालना चाहते हैं अगर तो। तो दो साइड दी थी, एक साइड निकाल ली, ये हो गया बेटा 5 सेंटीमीटर। ठीक है, अब चलते हैं मेन जो पूछ रहा है वो टेन पी पूछ रहा है और कॉट आर पूछ रहा है। ठीक है, तो टेन पी और कॉट आर, अगली स्लाइड पे आते हैं, टेन पी और कॉट आर। चलिए देखिए ये ट्रायंगल बना दिया मैंने आपके लिए। ओके, इसमें मैं डिटेल्स लिख देता हूं, 13, 12 और 5 जो हमने पिछले क्वेश्चन में निकाली। Okay, P Q R, P Q R. Okay, अब वो पूछ रहा था हमसे tan P minus cot R, tan P minus cot R, tan P minus cot R. चलिए अब शुरू करते हैं क्वेश्चन को, क्योंकि अभी क्वेश्चन स्टार्ट हुआ ही नहीं है। तीन साइड्स तो आपको निकालनी ही पड़ेंगी तब जाके वो स्टार्ट होता है। चलिए यहां पर देखते हैं टेन पी। सर पी अगर यहां पर लिखा है, टेन पी का मतलब होता है हमारा थीटा कहां पर है, पी पर है। तो पी पर अगर थीटा लिया है तो बेटा यहां पर थीटा बना दो। थीटा यहां बनते ही हमारे बेस और परपेंडिकुलर डिसाइड हो जाएंगे। बिना थीटा के आप बता कैसे सकते हैं कि बेस कहाँ है, परपेंडिकुलर कहाँ है। तो ये थीटा हो गया तो ये हमारा बेस हो जाएगा। क्यों हो जाएगा अब आपको समझ में आ गया होगा। 90 है और थीटा है, ये बेस होगा। थीटा के सामने परपेंडिकुलर और 90 के सामने हाइपोटेन्यूज। बहुत आसान हो गया है क्वेश्चन अब यहाँ से। टेन पी बेटा क्या होता है, रेशियो लिखते हैं पहले, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। ठीक है, ये हो गया टेन पी की वैल्यू। ठीक है बेटा, परपेंडिकुलर कितना होगा यहाँ पर, 5, और बेटा बेस कितना होगा देखो ट्वेल्व, ठीक है। अब निकालेंगे कॉट आर, यहाँ पर आ जाओ बेटा, ध्यान से समझना इस चीज को। कॉट आर, आर बेटा अब थीटा वहां नहीं लेना है, आर हमें अब थीटा यहाँ नहीं लेना है, अब हमें यहाँ लेना है बेटा। अब यहाँ लेने से हमारी कोई चेंज नहीं आएगा, बस दो चेंज आएंगे और दो चेंज ही बहुत है हमारे लिए। ये हो जाएगा बेस और एंगल के सामने ये हो जाएगा परपेंडिकुलर, और ये हाइपोटेन्यूज तो सेम रहता ही रहता है, ठीक है। तो बेटा यहाँ पे अगर आप कॉट आर देखेंगे तो क्या होता है बेटा, परपेंडिकुलर और बेस। तो बेटा ये देखो परपेंडिकुलर अपॉन बेस हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर कॉट आर निकालते हैं। कॉट आर के लिए बेटा परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है टेन, और कॉट क्या होता है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर। तो बेटा ये अगर आर है तो बेस क्या होगा बेटा, बेस क्या होगा बेटा, बेस होगा फाइव, ये होगा बेटा फाइव, और परपेंडिकुलर एंगल के सामने कितना होगा बेटा ट्वेल्व। तो आप देख पा रहे होंगे बेटा टेन पी की वैल्यू फाइव बाई ट्वेल्व और कॉट आर की वैल्यू भी फाइव बाई ट्वेल्व, और दोनों को माइनस करना है। तो कुछ समझाने की जरूरत नहीं है, अब क्या आने वाला है आपको पता है बेटा। Tan P minus cot R की वैल्यू हो जाएगी बेटा फाइव बाई ट्वेल्व, ये हो गया बेटा टेन पी, और कॉट आर भी बेटा फाइव बाई ट्वेल्व ही निकला है। कैसे निकला है वो बेस अपॉन परपेंडिकुलर की वजह से निकला है, समझा दिया आपको। Five by twelve minus five by twelve कितना होगा बेटा, जीरो होगा। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को भी हमने सॉल्व कर दिया आपके सामने। Five by twelve minus five by twelve कितना कठिन तो नहीं है, शायद जीरो ही आता है, ठीक है। चलिए इतनी बात समझ में आई आपको। ये क्वेश्चन आपको समझाया मैंने कि tan P minus cot R निकालना था, इसमें भी आपको तीसरी साइड निकालनी पड़ी पहले। तीसरी साइड निकालने के बाद आपने आगे क्वेश्चन को अप्लाई किया और आंसर यहाँ पर आ गया। अब हम चढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन में। इसमें भी आपको साइन ए दिया है, ये थोड़ा सा अलग क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें कोई शेप नहीं है, कोई सेंटीमीटर्स नहीं है, इसमें सिर्फ एक रेशियो दिया है। आपसे दो और रेशियो पूछ रहा है दो, तो आपको दिया क्या है बेटा, आपको दिया क्या है, sine A is equals to three upon four. Okay बेटा, ये बात आप ध्यान रखो कि जो मैं बताने जा रहा हूँ सारे ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज में वही मेथड लगेगा और कोई नया अपना दिमाग मत चलाना, एग्जाम में दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। Sine A equal to three by four. तो सबसे पहले आपको बनाना पड़ेगा एक ट्रायंगल, सबसे पहले बनाना पड़ेगा एक ट्रायंगल जिसमें आप किसको भी ले सकते हैं। आप ये ए यहाँ पर ले रहे हैं तो ए मान लीजिए यहाँ ले लिया हमने, क्योंकि कुछ कहा नहीं है उसने ट्रायंगल में, तो आप ए और बी सी लेना है, लेकिन ए यहाँ ले बी यहाँ ले, कोई फर्क नहीं पड़ रहा। ये हो जाएगा बेटा ए बी और ये सी, ठीक है। अब वो कह रहा है बेटा साइन ए थ्री अपॉन फोर होता है। बेटा थ्री अपॉन फोर तो बात की बात है, पहले ये तो बताओ साइन ए होता क्या है। साइन ए होता है परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, ठीक है। काफी बार बता दिया मैंने आपको। ये है परपेंडिकुलर और ये है हाइपोटेन्यूज। तो बेटा अगर हम यहाँ पर इसकी वैल्यू यहाँ पुट करें तो कितना आएगा बेटा, परपेंडिकुलर थ्री और हाइपोटेन्यूज फोर।
कोई दिक्कत बेटा ध्यान से देख लो, क्वेश्चन यहाँ पे शुरू हो रहा है अच्छे लेवल का, थ्री और फोर। अब देखो बेटा यहाँ पर हम थ्री और फोर एग्जैक्ट नहीं ले सकते, पिछले क्वेश्चंस में हमें डाटा दिया था डायरेक्ट, ये सेंटीमीटर में था तो हमने डायरेक्ट 24 सेंटीमीटर और 7 सेंटीमीटर ले लिया, लेकिन यहाँ पर आपको एक रेशियो दिया है, रेशियो बेटा थ्री अपॉन फोर भी हो सकता है, ठीक है, रेशियो थ्री अपॉन फोर भी हो सकता है, सिक्स अपॉन एट भी हो सकता है, ठीक है, नाइन अपॉन ट्वेल्व भी हो सकता है। ये सारी की सारी वैल्यूज क्या हैं, थ्री अपॉन फोर ही तो हैं, सारी की सारी वैल्यूज थ्री अपॉन फोर ही तो है, क्योंकि अगर आप कैंसिल आउट करेंगे तो थ्री अपॉन फोर ही आएगा। इसीलिए हम कैसे मान लें कि ये एग्जैक्ट वैल्यूज है, इसीलिए हम इनको ये ना मान के हम क्या मानेंगे, थ्री के और फोर के। के वो फैक्टर होगा जिससे ये डिवाइड होकर ये वैल्यूज आई हैं। अगर के की वैल्यू आप टू पुट कर दोगे तो ये रेशियो मिल जाएगा, के की वैल्यू थ्री पुट कर दोगे तो ये रेशियो मिल जाएगा। तो इसीलिए हमें पता ना होने की वजह से हम इनको ऐसे ही लेकर चलेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर भी वही अपना पुराना काम, पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। क्या हो जाएगा बेटा, A C square is equals to A B square plus B C square, ठीक है, ये बात हो गई, ठीक। बेटा ए सी कितना दिया हुआ बेटा, फोर के इक्वल टू बेटा ए बी में पता नहीं है, इज इक्वल्स टू बेटा बी सी, बी सी कितना दिया हुआ बेटा, थ्री के स्क्वायर, थ्री के का स्क्वायर। बेटा ए बी स्क्वायर फाइंड करना है हमें, इसको सब्जेक्ट बनाएंगे और ये हो जाएगा बेटा फोर के स्क्वायर मतलब सिक्सटीन के स्क्वायर, और ये हो जाएगा बेटा माइनस, ये इधर जाएगा ना बेटा, इधर जाएगा ये, ठीक है, इसको इधर लेके गए हैं तो ये माइनस का नाइन के स्क्वायर हो जाएगा, और यहाँ पर ये हो जाएगा बेटा sixteen K square minus nine K square. बेटा कौन सा टफ क्वेश्चन है ये, सेवन के स्क्वायर, ठीक है, ये बात यहाँ तक समझ में आ गई बेटा। अब ये ए बी स्क्वायर आया है तो हमें क्या निकालना है, ए बी निकालना है, तो ए बी हो जाएगा बेटा इसका सेवन के का under root, seven K square का अंडर रूट, ये आएगा आपका रूट सेवन के, ठीक है। अब सर कहेंगे सर स्क्वायर की चीज़ तो सर प्लस माइनस में आती है, प्लस माइनस में आती है, तो बेटा कभी ये निकाल क्या रहे हैं हम, ये हम निकालना है डिस्टेंस। अब डिस्टेंस कभी भी नेगेटिव हो सकता है क्या, तो ये हमें सिर्फ प्लस की वैल्यू लेनी है, ठीक है, ये प्लस की वैल्यू लेनी, रूट सेवन के। तीनों साइड निकल चुकी हैं। अब वो कह रहा है बेटा कॉस ए, इसी पेज पर कर लेंगे, नेक्स्ट पेन ले लेता हूं मैं। देखिए क्या कह रहा है बेटा, कॉस ए, कॉस ए क्या होता है बेटा, कॉस ए क्या होता है, कॉस ए क्या होता है बेटा, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। बेटा बेस कितना, जल्दी से बोल दो बेटा, बेस कितना है, बेस कितना है, रूट सेवन के, ठीक है, रूट सेवन के, ठीक है। कॉस ए, ए को हमें सब्जेक्ट बनाना है तो सब्जेक्ट बनाएंगे, एंगल बनाएंगे तो ये हो जाएगा बेस, तो रूट सेवन के upon hypotenuse. Hypotenuse बेटा कितनी होगी, फोर के। बेटा के से के कैंसिल आउट होगा और हमें आंसर क्या मिलेगा, root seven upon four. Okay, अब हम देखेंगे आगे टेन ए, टेन ए भी हो जाएगा। टेन ए होता है बेटा परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर कितना है बेटा थ्री के और बेस कितना है बेटा रूट सेवन के, रूट सेवन के। तो बेटा इसको कट करेंगे, के से के कैंसिल आउट होगा, आंसर क्या मिलेगा बेटा थ्री अपॉन रूट सेवन। चलो बेटा क्वेश्चन समझ में आया, थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन था, क्वेश्चन समझ में आया आपको, एक बार देख लीजिए आप इसको आराम से समझ लीजिए। थोड़ा सा मुझे गर्मी लग रही है, मैं देखता हूँ इसको ज़रा, ठीक है। इसको देख लो बेटा, आप समझ में आ रहा होगा क्वेश्चन आपको, अगर नहीं समझ में आ रहा होगा तो आप कमेंट कर दीजिएगा इसमें मुझे, ताकि मैं समझ सकूँगी आपको दिक्कत है या समझ में आ रहा है, ठीक है। अब आगे समझते हैं इसको क्वेश्चन को, हम अगला क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ तक हमने कितने क्वेश्चंस कर लिए बेटा, थ्री क्वेश्चंस कर लिए हैं। अब हम फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन भी वैसा ही रहेगा, डिफरेंट नहीं है ज़्यादा, लेकिन हमारा काम है आपको समझाना और आपको काम है अच्छे से समझना, ठीक है। तो हम समझाते हैं आपको इस क्वेश्चन को, ठीक है। रेड पेन ले लेते हैं यहाँ से। चलिए, given 15 cot A is equals to 8। Sir इसमें तो रेशियो ही नहीं दिया है, इसमें तो रेशियो ही नहीं दिया है, और रेशियो के साथ साथ सर सेंटीमीटर में भी कुछ नहीं दिया है, तो सर ये कैसे होगा? तो बेटा थोड़ा ध्यान से देखो, आंसर छुपा है इसी के अंदर। बेटा 15 cot A is equals to 8, तो ये 15 आपका मल्टीप्लाई में है इसके साथ, तो मल्टीप्लाई वाली चीज डिवाइड में जाएगी, तो 15 cot A is equals to 8 अगर है तो कॉट ए कितना हो जाएगा, 8 अपॉन 15, ठीक है। आप कहोगे अरे सर ये बात थी, ये अब तो पिछले जैसा क्वेश्चन हो गया है बेटा, ये क्या होगा बेटा, आ जाइए जल्दी से करते हैं इसको। ये एक ट्रायंगल बना लिया बेटा हमने, ये बी मान लिया कुछ, क्योंकि ए बी सी कह रहा है वो, ठीक है, A B C, A B C. Cot A perpendicular upon base ten होता है, टेन का उल्टा कॉट, तो ये है बेटा बेस, ये क्या है बेटा, ये आपका बेसिकली क्या दिया हुआ है, ये बेस दिया हुआ है और ये परपेंडिकुलर दिया हुआ है। तो बेटा बेस कितना है 8, बेस आपका 8 है और परपेंडिकुलर आपका 15 है, ठीक है। कोई दिक्कत यहाँ से नहीं होनी चाहिए। बाय पाइथागोरस थ्योरम बेटा देख लीजिए जरा, क्या होगा बेटा, इस बार सीधे वैल्यूज पुट करके देखें, ए बी बी सी नहीं लिखते हैं, ठीक है, इस बार डायरेक्ट वैल्यू लगाते हैं। क्या होगा बेटा, hypotenuse square A C square is equal to बेटा perpendicular square plus base square. तो बेटा बेस कितना है एट, एट का square plus perpendicular square, perpendicular कितना है फिफ्टीन। तो बेटा ए सी स्क्वायर कितना हो जाएगा बेटा, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर और फिफ्टीन का स्क्वायर टू ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो बेटा ए सी स्क्वायर हो जाएगा आपका टू एट्टी नाइन। आप देख पा रहे होंगे बेटा कि सर ने बिल्कुल सही बात कही है कि रूट हमें याद होने चाहिए और स्क्वायर भी याद होने चाहिए थर्टी तक, वरना ये क्वेश्चन यहीं अटक जाएगा। आपका क्वेश्चन जो दो मिनट में होने वाला था वो अब दस मिनट में होगा। आप यही कैलकुलेशन करते रहोगे और जितनी ज़्यादा मैथ में कैलकुलेशन उतने गलती होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। पता चले आपको क्वेश्चन तो पूरा आता था, आपने पेज पलटा, पीछे सॉल्व कर रहे हैं और सॉल्व में स्क्वायर ही गलत निकाल के बैठे हैं, स्क्वायर ही गलत निकाल के बैठे हैं। क्वेश्चन तो आता है सर, साइन पढ़ लिया, सेक पढ़ लिया, कॉट पढ़ लिया, सब पढ़ लिया, लेकिन जब आप रूट ही गलत निकालेंगे, स्क्वायर ही गलत निकालेंगे तो क्वेश्चन कौन ठीक करेगा। तो उनको डायरेक्ट याद करना ज़्यादा बेटर है। एक बच्चा क्या करेगा, पीछे सॉल्व करके करेगा और एक को याद रहेंगे, तो दोनों में कौन आगे रहेगा हमेशा आप जानते हैं उसको, ठीक है। तो चलिए ए सी स्क्वायर बेटा ए सी कितना हो जाएगा इसका टू एट्टी नाइन और ए सी कितना हो जाएगा इसका रूट अब आपको पता ही नहीं होगा, पता रहे, ठीक है, सेवनटीन, ठीक है, ये हो जाएगा बेटा सेवनटीन, ठीक है, ओके। चलिए सेवनटीन बेटा यहाँ पर लिख देते हैं इसको हम सेवनटीन। अब हमें क्या निकालना है, साइन ए और सेक ए। चलिए कोई बात नहीं, अब तो आप समझ ही गए हैं कि क्या हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। साइन ए क्या होता है बेटा, sine A perpendicular upon hypotenuse, perpendicular कितना है बेटा यहाँ पर ए के सामने फिफ्टीन और एट, ये कितना है बेटा सेवेंटी। और क्या कह रहा है बेटा, sec A equal to base upon hypotenuse, ठीक है, सेक ए इसका उल्टा होगा बेटा हाइपोटेन्यूज अपॉन बेस। सर ये उल्टा क्या, सर ये क्या किया आपने बेटा, ये है कॉस, ये है कॉस, इसका रेसिप्रोकल होता है सेक, हाइपोटेन्यूज अपॉन बेस होता है ना कि बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो ये मैंने लिखा है कॉस और इसका अगर वन अपॉन करोगे आप तो ये चीज आएगी। तो ये बेटा हाइपोटेन्यूज कितना है इसका सेवनटीन और बेटा बेस कितना है बेटा एट। ये क्वेश्चन यहाँ खत्म हो गया। काफी आसानी से स्टार्ट हो रहे हैं क्वेश्चंस, आसान लग रहे होंगे क्योंकि अब आपने बेसिकली बहुत अच्छे से उनको समझ लिया है। एक बच्चा ऐसा हो जो डायरेक्ट क्वेश्चंस करने लगेगा, बेसिक नहीं समझेगा, तो उसको इतना आसान नहीं लगेगा जितना आपको लगने वाला है अभी ये, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि पूरी ट्रिग्नोमेट्री इतनी आसान है, आगे चल के क्वेश्चंस काफ़ी टफ होने वाले हैं, लेकिन आप हमसे जुड़े रहिए और इनको आसानी से समझते रहिए, जिससे आपको दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चलिए ये हो गया फोर्थ क्वेश्चन। अब हम चलेंगे आज के आखिरी क्वेश्चन की तरफ, फिफ्थ क्वेश्चन, ठीक है। फाइव क्वेश्चंस हम आज करेंगे, फाइव क्वेश्चंस हम कल करेंगे। जल्दबाजी हम इसलिए नहीं कर रहे हैं क्योंकि आप यहाँ आए क्यों हैं, आप यहाँ पढ़ने आए हैं। पढ़ने के लिए बेटा यूट्यूब में बहुत से चैनल्स मिल जाएंगे आपको, लेकिन आप समझने आए हैं ताकि आपको कॉन्सेप्ट समझ में आए। इसलिए आपको मैं सौ क्वेश्चन दो सौ क्वेश्चन करा दूं एक दिन में, कोई फ़ायदा उसका नहीं होने वाला है। आप पहले इसको बेसिक को समझिए ताकि आप क्वेश्चंस खुद से कर सकें। बेटा जितने क्वेश्चंस आप खुद से कर लेंगे उतना कोई यूट्यूबर आपको नहीं सिखा सकता। मैं आपको मैथ से प्यार करवाने लाया हूँ, ठीक है। मैथ्स आपको लगना चाहिए कि बिल्कुल अपने जैसा है, बिल्कुल आसान है। अभी क्या बिल्कुल पराया लगता है मैथ्स कि भैया हमसे तो ना हो पाएगा, ठीक है। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं। Sec A is equals to thirteen upon twelve. तो बेटा पहले डायग्राम बनाना, डायग्राम ट्रायंगल ही नहीं होगा तो ट्रिग्नोमेट्री का कोई मतलब नहीं होता वहां पे, ठीक है। चलिए आप कितने भी प्रोफेशनल हो जाएं ट्रिग्नोमेट्री में, लेकिन ये चीज़ कभी मत भूलिएगा कि ट्रायंगल बनाकर ही सॉल्व करना एग्जाम में। सेक ए, बेटा ए अगर मैंने ये मान लिया तो ये बी और ये सी ले लिया हमने। सेक ए बेटा होता क्या है, सेक ए होता है बेटा हाइपोटेन्यूज अपॉन बेस। तो बेसिकली थर्टीन अगर दिया है तो ये थर्टीन कितना होगा, ये होगा थर्टीन, और ये कितना होगा बेटा बेस ट्वेल्व। तो बेटा लगा दो वहां पर हाइपोटेन्यूज कितना है बेटा थर्टीन, नाइनटी के सामने हाइपोटेन्यूज होती है थर्टीन, और बेस कितना है बेटा ट्वेल्व। तो बेटा बेस हो गया आपका ट्वेल्व। चलिए इतनी बात हो गई। फिर से वही अटरम सटरम, आइए जरा पाइथागोरस थ्योरम। बेटा कितना हो जाएगा, डायरेक्ट कर दूंगा बेटा इस बार मैं, थर्टीन का square is equals to B C square plus A B square, ठीक है। राइटिंग तो आप जानते ही हैं, थोड़ा सा एडजस्ट कर लेंगे, ठीक है। B C square plus A B square, बेटा थर्टीन का स्क्वायर कितना होता है, पिछले क्वेश्चन से याद कर लो, अब तो कुछ तो कर लो, वन सिक्सटी नाइन, ठीक है। और ये बी सी स्क्वायर हमें पता नहीं है, और ए बी स्क्वायर बेटा कितना है, ट्वेल्व का स्क्वायर, ठीक है। इतनी बात समझ में आई। थोड़ा सा दिखने में दिक्कत हो रही होगी, देख लीजिए बेटा, ये थर्टीन का स्क्वायर है equal to B C square plus A B square. यहाँ पर मैंने क्या किया, बेसिकली थर्टीन का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन कर दिया, यहाँ पर भी मुझे वन फोर्टी फोर लिख देना चाहिए था। चलिए कोई बात नहीं, अगले स्टेप में कर लेंगे। बी सी स्क्वायर को इधर लेके आएंगे, ये हो जाएगा बेटा, ये इधर आएगा तो वन सिक्सटी नाइन, और ट्वेल्व का स्क्वायर जब इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा बेटा, माइनस का वन फोर्टी फोर। तो बेटा बी सी कितना हो जाएगा, B C square equal to root twenty five. अब ये स्क्वायर की वैल्यू आई है तो स्क्वायर की वैल्यू आई है तो क्या करेंगे, अंडर रूट ले लेंगे, ठीक है, अंडर रूट ले लेंगे। ये हो जाएगा बेटा फाइव सेंटीमीटर, ठीक है, ये हो जाएगा बेटा फाइव। अब वो कह क्या रहा था सर, आपने बताया तो नहीं, पूछ क्या रहा है बेटा, बहुत कुछ पूछ रहा है इस क्वेश्चन में, वो काफी कुछ पूछ रहा है बेटा। क्या कह रहा है वो, ऑल अदर ट्रिग्नोमेट्रिक, पिछले क्वेश्चन में तो वो एक पूछ रहा था, दो पूछ रहा था, इसमें उसने कहा बच्चे को अच्छे से टेस्ट करते हैं, बच्चे को अच्छे से टेस्ट करते हैं और सारे की सारी चीज़ें उसने पूछ ली, ऑल ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो पूछ लिए। तो बेटा सिक्स होते हैं, उसमें से क्या करना है हमें, बाकी फाइव के फाइव हमें निकाल के दिखाने यहाँ पर हैं। कोई बात नहीं बेटा, हम यहाँ पर खड़े हुए हैं आपके लिए। आप एक बार हमसे समझिए और एक बार खुद से सॉल्व करिए, तब जाके आप उसमें कमांड रख पाएंगे, ठीक है। तो बेटा पहला साइन तो दिया हुआ था, सेक दिया हुआ था, सेक दिया हुआ था बेटा कितना, थर्टीन अपॉन ट्वेल्व। तो बेटा बाकी कुछ सोचने से पहले मुझे ये क्या ये नहीं पता है कि कॉस का रेसिप्रोकल होता है ये। तो बेटा कॉस का रेसिप्रोकल होता है तो डायरेक्ट हमें कॉस से नहीं पता चल जाएगा, थर्टीन अपॉन ट्वेल्व का रेसिप्रोकल ट्वेल्व अपॉन थर्टीन। उधर देखने की जरूरत ही नहीं है बेटा, उधर देखने की जरूरत ही नहीं है, डायरेक्ट निकल आएगा। अब बाकी चीजों में देखने की जरूरत है बेटा। साइन है, साइन है बेटा कितना होगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। बेटा दोनों परपेंडिकुलर, ये थीटा है परपेंडिकुलर। सर ये थीटा पता कैसे चला बेटा, यहाँ पे ए लिखा हुआ है, ए लिखा हुआ है, ठीक है, ए लिखा हुआ है। तो बेटा क्या होगा, परपेंडिकुलर इसके सामने फाइव अपॉन हाइपोटेन्यूज बेटा कितना होगा, थर्टीन। अब बेटा कॉसेक निकालने की जरूरत है क्या, कॉसेक इसका रेसिप्रोकल होगा, कितना हो जाएगा बेटा थर्टीन अपॉन फाइव। और कॉस कितना होगा बेटा, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज। बेटा बेस कितना होगा यहाँ पर ट्वेल्व और हाइपोटेन्यूज कितना होगा बेटा थर्टीन। इसका रेसिप्रोकल सेक हमें दिया हुआ है ऊपर, कॉस भी पता हुआ है, कॉट और निकाल लीजिए। चलिए कॉट ए, कॉट ए बेटा कितना होता है, परपेंडिकुलर और बेस का रेशियो। बेटा परपेंडिकुलर कितना है फाइव, फाइव और ट्वेल्व, ठीक है। और इसका उल्टा होता है क्या, टेन, ठीक है। ये हो जाएगा बेटा ट्वेल्व अपॉन फाइव, ठीक है। कॉट इसको जरा ठीक कर लेंगे, यहाँ पर कॉट की जगह यहाँ पर आप लिख लेंगे टेन, ठीक है। बेसिकली यहाँ पर क्या लिख लेंगे आप, यहाँ पर आप लिख लेंगे टेन, ओके। यहाँ पर आप लिख लेंगे टेन, ठीक है। और यहाँ पर आप लिख लेंगे इसको कॉट, ओके। यहाँ पर रेसिप्रोकल हो जाएगा, एक दूसरे के उल्टे हो जाएंगे यहाँ पर। चलिए तो ये हमारा फिफ्थ क्वेश्चन आज का लास्ट क्वेश्चन खत्म होता है यहाँ पर। आप मुझे बताइएगा कि ज़रूर कमेंट्स में कि कैसा आपको हमारा सेशन लगा, ठीक है, ताकि हमें भी पता चल पाए कि हम कैसा पढ़ा रहे हैं। क्योंकि टीचर को तो बेटा खुद के ऊपर पूरा कॉन्फिडेंस होता है और टीचर कोई टीचर ख़राब नहीं होता, ठीक है। अब ये बच्चे के ऊपर है कि उसको किस टीचर का समझ में आ रहा है, ठीक है। एक टीचर के आठ लाख व्यू हो, किसी के पाँच सौ व्यू हो, खराब पाँच सौ वाला भी नहीं है और खराब आठ लाख वाला भी नहीं, लेकिन बच्चे को किससे समझ में आ रहा है, मेन इंपॉर्टेंस ये होती है, ठीक है। अब इतने बड़े बड़े कोचिंग क्लासेस चलते हैं जिसमें इतने फेमस फेमस टीचर पढ़ाते हैं, लेकिन क्या होम ट्यूशन नहीं देते लोग?
बताओ, होम ट्यूशन नहीं देते? होम ट्यूशन तभी तो देते हैं क्योंकि उन्हें पता है कि भले ही ये ज़्यादा फेमस नहीं है लेकिन पढ़ाने का तरीका अच्छा होना चाहिए, ठीक है, ये हमारे बच्चे को अच्छे से समझा पाएगा। तो कौन फेमस है कौन फेमस नहीं है उससे हमें नहीं देखना होता, हमें ये देखना होता है कंटेंट किसका अच्छा है, कौन अच्छे से पढ़ा रहा है, उसका हमारे दिमाग में बैठ रहा है, ठीक है। मैंने आपको अपने बारे में बताऊंगा, पांच क्वेश्चन मैंने आपको आज करा दिए, जिसकी आपको पीडीएफ मिल जाएगी मेरे इस वीडियो के नीचे सब डिस्क्रिप्शन में। फर्स्ट क्वेश्चन मैंने आपको कराया, इसको आप देख लीजिएगा बेटा खुद से फाइव क्वेश्चन, देखो इसलिए ज़्यादा क्वेश्चन नहीं कराए ताकि आप बर्डन ना आए आपके ऊपर बहुत ज़्यादा। आपको पांच क्वेश्चन कराएं, आप इन पांच क्वेश्चंस को एटलीस्ट, क्योंकि मुझे भी पता है, मैंने भी पढ़ाई की है बेटा, बाकी सब्जेक्ट्स भी होते हैं, सिर्फ मैथ्स तो है नहीं पढ़ने के लिए, तो हम आपको एक ही दिन में पूरी एक एक्सरसाइज करवा दें तो आप परेशान हो जाएंगे। तो आप बेसिकली पांच क्वेश्चन करिए आज अपने पास से, जहाँ पर समझ में ना आए तो इस वीडियो को फिर से देखिए और कोशिश करिए कि मेन क्वेश्चन की डेप्थ को समझिए, कि गहराई को समझिए, क्वेश्चन क्या कहना चाहता है। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि आपने भी यहाँ स्टार्ट किया है, जिस चीज़ को बेटा शुरुआत से शुरू करते हैं तो उसमें और अच्छा कमांड कर देते हैं। आपको बीच में से कोई क्वेश्चन दे दूंगा तो आप परेशान हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ से स्टार्टिंग से हम आपको समझा रहे हैं, पहली वीडियो मेरी पड़ी हुई है, आप यूट्यूब पर देख सकते हैं इस चैनल में, उसको आप समझिए। उसके बाद इस सेकेंड वीडियो को समझिए। ये फाइव क्वेश्चन मैंने आपको करा दिए हैं और इसके आगे मैं आपको कल कराऊंगा, ठीक है। अपना प्यार और अपना रिस्पॉन्स मेरे इस कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, इस चैनल के नीचे, इस वीडियो के नीचे। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत। ओके।